नमस्कार, नहीं welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently जो g20 logo India ने अनवील किया है 2023 के g20 summit के लिए, इसको लेकर एक बहुत ही बड़ा विवाद खड़ा हो गया है। नाउ पहली बात तो यहाँ पे आपको समझना होगा, जो 2023 में भारत g20 summit host करेगा, ये अपने आप में गोल्डन ईयर रहने वाला है भारत की डिप्लोमेसी के लिए, क्योंकि भारत अपने इतिहास में पहली बार इतना बड़ा समिट होस्ट करेगा जहां पर दुनिया भर के कंट्रीज के जो हेड ऑफ स्टेट हैं वो आएंगे भारत में। हालांकि मुझको यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा कि G20 as a group form हुआ था 1999 में, तो ऐसा नहीं है कि बहुत लंबे समय तक ये समिट हम होस्ट नहीं कर पाए थे। इवेंचुअली इंडिया का नंबर आना ही था और फाइनली 2023 में भारत का नंबर आएगा। दुनिया के वो देश जो टोटल मिलाकर 80% दुनिया की जीडीपी बनाते हैं, ये सब कंट्रीज इनके हेड ऑफ स्टेट होंगे भारत में। उसके अलावा इंडिया ने यह भी यहाँ पर इंश्योर किया है कि आसपास के कई देश, इंडिया के आसपास के कई देश जो एक बार को g20 के मेंबर नहीं भी हैं, जैसे कि यूएई हो गया, ओमान है, उसके अलावा वेरियस और वेस्ट एशियन कंट्रीज हैं जो g20 के मेंबर नहीं हैं, उनको भी इंडिया इनवाइट करेगा इस समिट में। और देखो, समिट चाहे किसी का भी हो, ब्रिक्स का समिट हो, g20 का समिट हो, G7 का समिट हो, हर समिट का ना एक लोगो बनता है। वो लोगो आप देखोगे हर जगह फेमस हो जाता है। अब इंडिया ने 2023 के g20 summit के लिए एक लोगो अनवील किया, दुनिया को दिखाया कि देखिए ये होगा हमारा लोगो 2023 के g20 summit का। अब इस लोगो को लेकर भारत में पॉलिटिक्स स्टार्ट हो गई है। भारत में जो कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी है ये यहाँ पर कह रही है कि शॉकिंग बात है कि बीजेपी ने जो g20 logo introduce किया है इसमें लोटस बना हुआ है। बेसिकली इनका कहना यह है कि जो करंट गवर्नमेंट है इन्होंने अपना पॉलिटिकल सिंबल g20 के लोगो में डाल दिया। अब आप यहाँ पर कहोगे वेट, ये कैसे हो गया? यहाँ पे आप देख पाओगे ये है बीजेपी का इलेक्शन सिंबल और ये यहाँ पे आप देख पाओगे g20 का लोगो है। तो g20 के लोगो का जो ये वाला हिस्सा है ना, यहाँ पे कह रहे हैं ये ये थोड़ा बहुत सिमिलर है बीजेपी के पार्टी सिंबल से। हालांकि यहाँ पर मैं एक बार ऐड कर दूं कि g20 summit का जो लोगो होगा इसके लिए भारत सरकार ने एक कंपटीशन रखा था। जी हाँ, आज से कई महीने पहले ये कंपटीशन स्टार्ट हुआ था। इसमें देश भर से डिजाइनर्स ने लोगो बनाए और लोगो ये ऑनलाइन भेजे सरकार को, यहाँ पे आप देख पाओगे। और सरकार ने इन लोगोस के बदले लोगों को इनाम भी दिया है पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये का। यहाँ पे आप देख पाओगे ये सब जो लोगो हैं इनको इनाम मिला है। और इवेंचुअली सरकार ने जो इंडिया की g20 presidency का लोगो चूज़ किया है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसका रीज़न यहाँ पे है कि इस लोगो में न्यू इंडिया, उसके अलावा इंडिया जो प्रॉस्पर कर रहा है, इंडिया की ग्रोथ, सब सिंबॉलिक रूप से दिखाई गई है। मगर जो कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी है वो ये कह रही है कि g20 का जो ओवरऑल लोगो है इसमें लोटस होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि करंट गवर्नमेंट जो है इनका जो मेन सिंबल है ये भी लोटस है, तो ये पावर का दुरुपयोग है इनके हिसाब से। और जयराम रमेश, आपको पता होगा कांग्रेस के बहुत ही बड़े नेता हैं, इन्होंने ये कहा कि 70 साल पहले जवाहरलाल नेहरू जो देश के पहले पीएम थे, इनके पास एक प्रपोजल आया कि जो कांग्रेस का झंडा है ना, इसको ही आप बना दो भारत का झंडा। उस वक्त नेहरू ने ये प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया था। तो ये यहाँ पर कह रहे हैं कि जवाहरलाल नेहरू ने तो अपने टाइम में काफ़ी बड़ा दिल दिखाया, मगर जो करंट गवर्नमेंट है इनके हिसाब से इन्होंने गलत इस्तेमाल करके अपनी पार्टी का जो सिंबल है एक इंटरनेशनल समिट के लोगों में डाल दिया है। अब इसके रिस्पॉन्स में बीजेपी ने यह कहा है कि देखो लोटस को आप सिंपली ये मत देखिए कि बीजेपी का ये सिंबल है, आप वैसे सोचकर देखो तो लोटस अपने आप में देश का नेशनल फ्लावर भी है और देश का नेशनल फ्लावर ये आज से कई दशकों पहले बन गया था। उसके अलावा हरदीप पुरी, हरदीप पुरी साहब आपको याद होगा रिसेंटली इनका जो इंटरव्यू था सीएनएन को, ये बहुत वायरल हो गया था रशियन ऑयल को लेकर। इन्होंने यहाँ पर कहा कि लोटस सिंबलाइज करता है भारत की एंशिएंट हेरिटेज, लॉर्ड बुद्धा का जो मैसेज है of freedom from war, Mahatma Gandhi के जो सोल्यूशंस थे in the face of violence, उसमें काफ़ी बार आप देखोगे लोटस का यूज़ किया जाता है। तो लोटस को सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी से जोड़ना गलत होगा। नाउ मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूंगा, आप सब लोग लिखो कमेंट सेक्शन में कि क्या आपके हिसाब से जो ये जी ट्वेंटी का लोगो है ये सही है, या फिर आप मानते हैं कि यहाँ पे लोटस नहीं रखते तो सही रहता। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और वैसे मैं आपको बता दूं कि भारत का जो ये 2023 वाला समिट होगा ना, ये बहुत ज़्यादा स्पेशल रहने वाला है। स्पेशल इसलिए होगा क्योंकि व्लादिमीर पुतिन ने ये अनाउंस कर दिया है कि जो 2022 का g20 summit होना था इंडोनेशिया में, जो अभी होगा कुछ ही दिनों में, इस समिट को पुतिन अटेंड नहीं करेंगे फिजिकली। वर्चुअली हो सकता है कि एक भाषण दे दे, मगर पुतिन खुद इंडोनेशिया नहीं जाने वाले। तो इसका मतलब यह है कि 2023 में डेफिनेटली पुतिन इंडिया में आएंगे। तो 2023 में इंडिया बनेगा वो देश जहां पर जो बाइडन, पुतिन, pm modi, ये तीनों दिग्गज लीडर इकट्ठा होंगे। शी जिनपिंग भी हो सकता है कि भारत में आए उस वक्त। तो मैं आपको बता रहा हूं कि 2023 का g20 summit ना सिर्फ उस साल का, हो सकता है कि पिछले 5-6 सालों का सबसे बड़ा जियोपॉलिटिकल इवेंट हो। और इवन अगर हम छोटे देशों की बात करें, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान को आप अगर देखो तो पाकिस्तान ऑलरेडी कह चुका है कि 2023 का जो ये g20 summit होगा भारत में, इसको पाकिस्तान बॉयकॉट कर देगा। रीज़न ये है क्योंकि जी ट्वेंटी की जो बहुत सारी मीटिंग्स होगी इन इंडिया, इनमें से कुछ मीटिंग्स इंडिया कश्मीर में भी करवाएगा। तो पाकिस्तान इस बात को लेकर बहुत गुस्सा है और पाकिस्तान एक्चुअली चाइना को भी कह रहा है कि चाइना भी इस समिट को बॉयकॉट कर दे। हालांकि चाइना ने अभी के लिए इसके बारे में कोई स्टेटमेंट दी नहीं है। तो बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी से भरा हुआ ये समिट है, इवन दो अभी 2023 शुरू भी नहीं हुआ है। तो ये मैं कहूँगा बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है। खैर आप लोग अपना जो ओपिनियन है लिखिएगा कमेंट सेक्शन में लोगों के बारे में। और फाइनली आपसे एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी मैं पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि रशिया हाल ही में बन चुका है सबसे बड़ा एक्सपोर्टर पिग आयरन का किस कंट्री को इस फाइनेंशियल ईयर में? यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन चाइना, इंडिया, जापान या फिर पाकिस्तान। रिसेंटली इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं कि dash is the highest exporter of pig iron. तो लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग भी समझ पाए कि सही आंसर क्या है।
फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं जेन्युइन तरीके से, तो आप Unacademy का स्पेशल कॉम्बो पैकेज परचेज कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक इस कॉम्बो पैकेज का। नाउ इस कॉम्बो पैकेज की खास बात यह है कि आपको यहाँ पर प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की तैयारी करने का मौका मिलता है इन अ सिंगल परचेज। ये सारे जो आप कोर्सेज हैं अलग-अलग परचेज करोगे तो ten to fifteen thousand rupees आपको एक्स्ट्रा पे करने होंगे, तो कॉम्बो में वैसे ही आपकी सेविंग होती है। तो अगर मान लीजिए अभी आपका प्लान है कि आप दो तीन साल में आराम से यूपीएससी के एग्जाम का एक प्रॉपर अटेम्प्ट देंगे, तो जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं कभी भी पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will start falling. सिर्फ तीन हज़ार रुपये में यूपीएससी ऑप्शनल, प्रीलिम्स, मेंस तीनों की तैयारी आप कर सकते हैं with Unacademy. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.